नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, लोग अक्सर घर बनवाते समय जो गलती करते हैं एंट्रेंस पॉइंट को लेकर के, शायद आपको ये चीज़ें सीख लेनी चाहिए ताकि आपका जब घर बने तो इस तरीके के गलती आप नहीं करें। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं ये एंट्रेंस किस तरह का है। दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे स्टेयर रूम भी है, सीढ़ी रूम भी है, ठीक है। और ये वाला जो सेकंड वाला हमारा फ्लाइट है ये दोस्तों तो ऊपर रहेगा। तो ये बहुत लोगों का पसंद बनता जा रहा है दोस्तों कि सीढ़ी रूम भी हो गया और यहीं से घर का दोस्तों एंट्रेंस भी हो गया। और वहां देख सकते हैं हॉल में दोस्तों ये सीधा सीधा जो है यहाँ पे आप चले जाएंगे। लेकिन इसको बनाने से संबंधित दोस्तों एक गलती जो लोग करते हैं एक्चुअल में दोस्तों, ये जो फर्स्ट फ्लाइट होता है, ठीक है, ये दोस्तों जो फर्स्ट फ्लाइट रहेगा उसको डिसाइड करते समय दोस्तों बहुत सावधानी बरतनी है, वरना 100% चांसेस है दोस्तों गलती होने के। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक राइजर दोस्तों 6 इंच का है, ठीक है। आप काउंट कीजिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। यहाँ पे दोस्तों दसवां स्टेप तक जाते जाते हमारा राइजर कितना उठ चुका है दोस्तों, ये नीचे से अगर देखेंगे तो ये पाँच फीट हमारा प्लिंथ लेवल से दोस्तों उठ चुका है, ठीक है। और आप अगर देखेंगे तो ये जो दसवां वाला है दोस्तों वो सीधे सीधे बीम के साइज पे आ रहा, मतलब कि हमारा जो बीम है वो एक्चुअल में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सीढ़ी जो है वो आप देख सकते हैं ये वाला और ये वाला जो स्टेप है वो बीम और साथ ही साथ ये जो स्लैब है उसके बराबर में है, मतलब कि पांच फीट की हाइट पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बीम ढाला जा सकता है। लेकिन दोस्तों फिर एक प्रॉब्लम आएगी कि हमारा एंट्रेंस चूंकि यहीं से है तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि पाँच फीट में एक नॉर्मल व्यक्ति भी दोस्तों आएगा तो उसको क्या करना होगा कि अपना सिर झुका करके entry लेना होगा। और डेली डेली दोस्तों इस तरीके के काम से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि यहां देख सकते हैं ये जो हमारा सीढ़ी है दोस्तों ये हमारे प्लिंथ लेवल से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, ये प्लिंथ लेवल है। लेकिन अगर दोस्तों ध्यान देंगे आप तो आपको नजर आएगा दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा जो बीम है, ठीक है, ये बीम के ऊपरी हिस्सा में दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे सीढ़ी का स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। लेकिन दोस्तों उस साइड अगर आप बढ़ते हुए जाएंगे तो आप देखेंगे कि हमारा जो प्लिंथ बीम का हाइट है वो देखेंगे दोस्तों कि यहां से स्टार्ट हुआ है वहां तक दोस्तों 12 इंच नीचे जा चुका है। ये देखिए बीम के ऊपरा हिस्सा में है, ठीक है, वो बीम के निचला हिस्सा में, मतलब कि 12 इंच का वहां पे दोस्तों गैप आ गया है, वो नीचे में कास्ट किया गया। क्यों कास्ट किया गया? ताकि ये जो 12 इंच है दोस्तों, वो हमारे जो पाँच फीट तक यहाँ जा रहा था, एक फीट और बढ़ाकर दोस्तों यहाँ पे दोस्तों छह फीट कर दिया जाए। ठीक है? तो ये अब दोस्तों ये जो आप देख सकते हैं जो प्लिंथ बीम है, यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई की बात कर लेते हैं दोस्तों, ये अब छह फीट हो चुकी है। लेकिन दोस्तों मैं आपसे यही सजेस्ट करूंगा कि आपको कम से कम जो दरवाज़ा है दोस्तों उसमें सात फीट का जगह होना चाहिए, ताकि एक कोई छः फीट का भी व्यक्ति आए तो उसको भी दोस्तों ऊपर में ऐसा ना लगे कि उसका सिर सट रहा है, या फिर दोस्तों थोड़ा सा आधा एक फीट दोस्तों ऊपर में जगह रहना चाहिए ताकि आदमी बिल्कुल कंफर्टेबली अंदर और बाहर आ जा सके। तो उस केस में क्या करना होगा दोस्तों कि और इसको दोस्तों हम नीचे नहीं ले जा सकते हैं, चूंकि दोस्तों ये एंट्रेंस है, ठीक है, ऑलरेडी ये आप देख सकते हैं दोस्तों प्लिंथ लेवल से ये एक फीट नीचे जा चुका है। अगर दोस्तों यहाँ पे रोड अगर रहेगा, ठीक है, हर जगह इस तरीके के सिचुएशन नहीं होता है, मान लीजिए रास्ता वगैरह है तो उस समय आपका प्लिंथ लेवल अगर आपने अढ़ाई फीट लेकर के चला है तो वहाँ पे सिर्फ डेढ़ फीट रह जाएगा, और वो डेढ़ फीट दोस्तों अगर आने वाले दिन में वो क्या होगा कि रोड ऊंचा हो जाएगा और ये दोस्तों नीचा हो जाएगा। इसलिए दोस्तों इस तरीके का जो काम है, ये जो entry नीचे करने का काम है, वो उससे बचना चाहिए। आप क्या कर सकते हैं दोस्तों कि डायरेक्ट क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे उसको नीचे ले जाने से बेहतर है दोस्तों कि इसको और थोड़ा सा ऊपर ले जाएं, ठीक है, ऊपर ले जाएं ताकि दोस्तों हमारा जो प्लिंथ लेवल है वो बिल्कुल ग्राउंड से ऊपर रहे और उसमें आने वाले फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि दोस्तों रोड को अगर आगे में है, चूंकि दोस्तों अगर आगे में रोड है, ठीक है, तब आपको दिक्कत आ सकती है इस तरीके के काम से। तो इस चीज़ को समझना चाहिए और यहाँ पे दोस्तों कम से कम सात फीट का गेट देना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों वो जो प्लिंथ लेवल है उसको भी ध्यान में रखना चाहिए कि आने वाले दिन में वो जगह ऊंचा होगा तो उस समय हमारा ये entry कहाँ तक जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों सारी चीज़ों को ध्यान में रखेंगे तो आप बहुत ही सही एंट्रेंस विथ स्टेयरकेस बनवा पाएंगे। फिर मिलते हैं, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।